यह है एक thermal vacuum water bottle जो थंडी चीज को थंड़ा रखता है और गरम चीज को गरम रखता है काफी दिर तक लेकिन यह दूसरे thermal water bottle से काफी अलग है दिखने में भी यह काफी अलग है और इसमें एक खास feature है वो feature यह है कि यह thermal water bottle OLED डिस्प्ले के साथ में आता है इस वीडियो में मैं इसके अन्बॉक्सिंग करूँगा और आपको इस water bottle के खास features के बारे में बताऊँगा देखते रहिए नमस्का दोस्तों मैं हूँ गोगी और मैं ऐसे यूनिक प्रोडक्स के रिव्यूज भी करता हूँ तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन है उसे भी एनेबल कर दीजिए यह है मोका स्मार्ट कॉफी टंबलर एक thermal water bottle है और यहां पर आप देख सकते हैं की features जो है क्या क्या कर सकता है वो सारी चीज़े बॉक्स के उपर clearly mention किया हुआ है वो भी English में इस tumbler की खास बात यह है कि यह काफी lightweight है 310 gram इसका वजन है और 430 ml का capacity है यह थंडी चीज़ को तकरीबन 24 घंटे तक थंडा रखता है और जो गरम चीज़ है उसे तकरीबन 8 घंटे तक गरम रखता है और खास बात इस पर OLED display है जिससे आपको जो भी content है इसमें उसका जो temperature है और वो आपको पता चल जाएगा QR code भी यहाँ पर दिया गया है लेकिन आप उसे ignore कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देखें तो और भी details दिया गया है कि यह जो tumbler है इस पर आप temperature देख सकते हैं brewing भी कर सकते हैं इसमें वहीं मैं आपको बात में बताऊंगा लेकिन फिलाल हम इ एक user manual भी मिलता है और यह user manual है यह English में नहीं है चाइनीज में है लेकिन अच्छी बात है कि जो box pack है उसके उपर सारा का सारा जो content है वो English में है तो वहां से आपको बहतर idea मिल जाएगा तो इस user manual के अलावा आपको box के अंदर एक leather strap भी मिलता है यह देखिए यह extra leather strap है अगर आप यह जो tumbler देखें तो इसके उपर भी एक leather strap लगा हुआ है आपको एक extra leather strap भी साथ में मिल जाता है तो बस यह सारी चीज़े हैं जो आपको box के अंदर मिलेगी तो यह potable thermal water bottle है इसे tumbler भी कह सकते हैं और इसे potable thermos cup भी कह सकते हैं इसकी built quality of finishing बहुत ही बढ़िया है इसमें stainless steel पीपी और plastic का इस्तमाल किया गया है इसकी जो body है cylindrical है लेकिन थोड़ी सी curvy है और नीचे यह information दिया गया है hand wash only और इसे आप microwave में इस्तमाल नहीं कर सकते दिखने में यह काफी आकरशक है और premium quality का है यह है इसका ढखकन और यह है leather का strap extra strap भी आपको box के अंदर दिया गया है तो यह film को मैं निकाल देता हूँ यह actually OLED screen है इसे आप swipe करेंगे इस तरीके से तो यहाँ पर आपको temperature दिखाता है तो इसके अंदर जो content है उसका temperature दिखाता है साथ में एक game भी है और timer भी है तीन functions है तो आप temperature देख सकते हैं गेम सकते हैं यह तो अगर आपने जो select किया है आपके हातों पे और यही same इस जो OLED screen है इसके उपर match हो जाता है तो आप जी जाते हैं चोटा सा game है पस इतना ही तो यह जो game है built-in है एक function है दूसरा function है temperature दिखाता है इसके नदर जो content है उसका temperature और यह है timer timer का आप हुपयोग कर सकते हैं brewing के लिए तो आपको पता चल जाएगा कि इतने दिर तक जो content आ आता है तो जो अंदर content है वो leak नहीं होगा इस धकन को मैं खोल देता हूं और देख सकते हैं कि अंदर एक coffee brewing attachment मिलता है यह है coffee brewing attachment इसमें आप coffee दाल सकते हैं और थंडा पानी दाल सकते हैं और इसे चार घंटे के लिए रख दीजिए brew होने के लिए साथ में आपको यह pouch मिलता है और एक card मिलता है तो जो card और पाउच है उसे आप फैक सकते हैं इस container में आप coffee brew कर सकते हैं इसे आप इस तरीके से खोल सकते हैं और इसमें 20 gram का coffee दाल दीजिए और फिर इस ठकन को बंद कर दीजिए और फिर इसे जो bottle है उसमें दाल दीजिए और उसमें थंडा पानी दा आप निकाल कर side में भी रख सकते हैं इसमें चाई भी दाल सकते हैं चाई की पती भी दाल सकते हैं कोई problem नहीं है लेकिन अगर आपको brewing attachment इस्तेमाल नहीं करना है तो इसे side में रख दीजिए यह जो ढखकन है यहाँ पर जो आप देख रहे हैं यह है temperature sensor और यही sense करता है यह OLED screen है इसके अंदर जो है built-in button cell है और उसको change करने के लिए आपको यह जो ढखकन है इसे आपको इस तरीके से निकालना है यह देखिए चोड़ा सा attachment है उसके बाद में यह पूरा का पूरा attachment यहां से इस तरीके से आप निकाल सकते हैं यह देखिए ध्यान से देखिए इस तर दिया है और फिर आप इसे निकाल सकते हैं इस तरीके से तो यह जो OLED screen है उसे मैंने separate कर दिया है और देख सकते हैं कि यहाँ पर hardware है और साथ पे यह देखिए यह है button cell battery अब यह जो button cell battery है यह तकरीबन एक साल तक बड़ी आसानी से चल जाएगा तो अगर आपको कभी replace करना है तो जैसे मैंने आपको बताया किस तरीके से इसे खोलना है उस तरीके से आपको इस ठकन को खोलना है मैं इसे फिर से pack कर देता हूँ screws मैंने लगा दिया है और इस water bottle में और थोड़ा सा इसको हिला देता हूँ ढकन को भी मैंने close कर दिया है यह बताने के लिए कि लिक नहीं हो रहा है बिलकुल भी लिक नहीं हो रहा है temperature चेक कर लेते हैं यह देखिए 45 degrees दिखा रहा है अभी अभी मैंने इसमें पानी दाला हुआ है तो थोड़ा सा temperature में fluctuation होगा फिर से देखता हूँ temperature यह देखिए temperature दिखा रहा है अब 43 degrees अब यह जो गरम पानी है काफी देर तक गरम रहेगा अब मैं आपको बताता हूँ किस तरह किसे आप timer का उप्योग कर सकते हैं तो मान लीजिए आपने इसमें कॉफी दाल दिया है तो यह देखिए timer शुर यह देखिए इस तरीके से करना है मतलब आपको एक बार स्वाइब करना फिर से तुरंथ स्वाइब करना है तो इस तरीके से जो टाइमर है वो रिसेट हो जाएगा तो यह बहुत ही interesting product है अच्छे quality का बना हुआ है थंडे पानी को काफी देर तक थंडा रखता है और गरम पानी को काफी देर तक गरम रखता है और इसके अंदर आपको एक coffee brewing attachment भी मिलता है जिसका उप्योग करके आप बहुत अच्छे cold coffee बना सकते हैं गरम coffee भी बना सकते है और अगर आप चाहें तो चाई भी बना सकते हैं इसमें इसकी खास बात है OLED display जहां पर आपको इसके अंदर जो content है उसका temperature आपको पता चल जाता है और साथ में timer भी है timer का function उप्योग करके आपको पता चल जाएगा कि कितने देर से जो content है brew हो रहा है ये खास किसम का product इंड करते हैं तो priority line shipping का इस्तमाल कीजिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे like कीजिए share कीजिए और मेरे channel को subscribe कीजिए धन्यवाद